Welcome. Today's topic is adjective. Adjectives. Okay, so let's we learn adjectives. An adjective is a word that describes a noun or a pronoun. Adjective एक वर्ड है, क्या है? तो सबसे पहला चीज हम लोग लिखते हैं डिफिनीशन कैसे, जो आप देखिए, an adjective is a word, so simple, ठीक है। दैट, उसके बाद क्या किए, एक हम ऐड किए दैट, ठीक है ना, that describes a noun और प्रोनाउन, जो कि नाउन और प्रोनाउन को डिस्क्राइब्स करता है, उस सेंटेंस में उसकी प्रॉपर्टी को बताता है कि उसकी क्या प्रॉपर्टी है, क्या गुण है, है ना। तो सिंपल डिफिनीशन आपको याद रहेगा, an adjective is a word. Adjective क्या है? तो an adjective is a word that describes a noun और a pronoun. So simple, explore and assimilate. अब देखिए हम लोग एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं एडजेक्टिव्स को। ओके, तो फर्स्ट एग्जाम्पल है ही लाइक्स ब्यूटीफुल सीनरी। देखिए यहां पर एक बच्चा है और कह रहा है कि he likes, he likes beautiful scenery. कैसा सीनरी? तो ब्यूटीफुल सीनरी क्या है? Scenery is a noun. Scenery हमारा नाउन है और सीनरी के बारे में बता रहा है क्या? ब्यूटीफुल। कैसा सीनरी? तो ब्यूटीफुल सीनरी को वह लाइक करता है, पसंद करता है। तो ब्यूटीफुल हमारे को क्या हो जाएगा? एडजेक्टिव। ब्यूटीफुल हमारा एडजेक्टिव हो गया, क्योंकि यह ब्यूटीफुल सीनरी के बारे में कहा जा रहा है, नाउन के बारे में कहा जा रहा है। और हम जानते हैं डिफिनीशन के अनुसार कि एडजेक्टिव वह वर्ड है जो कि नाउन या प्रोनाउन के बारे में बताता है। क्लियर? यहां पर हम लोग इस तरह से भी कह सकते हैं, what kind of a scenery, कैसा सीनरी है ना। तो सीनरी की क्वालिटी यहां इस सेंटेंस में बताई जा रही है ब्यूटीफुल के द्वारा। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, give me some salt. Give me मुझे दो, सम सॉल्ट कुछ नमक, नमक लेकिन कितना, तो कुछ। यहां अमाउंट के बारे में बताया जा रहा है, amount, how much salt, amount. यहां पर इस सेंटेंस में देखिए गिव मी सम, क्लियर है। तो यहां पर सॉल्ट क्या है आपका, सॉल्ट क्या है मेरे को बताइए आप लोग, व्हाट इज सॉल्ट? तो salt is a noun. Salt क्या है हमारे को, नाउन है, है ना।
सॉल्ट क्या है? नाउन है, और इस नाउन के बारे में बता रहा है कौन? सम। कितना नमक चाहिए, है ना, कितना नमक, एक किलो दे दे दाल में आपके, नहीं ना, सम सॉल्ट, थोड़ा सा चुटकी भर, तो कहते हैं गिव मी सम सॉल्ट, कुछ नमक मुझे दो, है ना। हाउ मच सॉल्ट, अमाउंट, तो यहाँ अमाउंट के बारे में बता रहा है। फर्स्ट सेंटेंस में क्वालिटी के बारे में बता रहा है, है ना। थर्ड देखिए, Rahul is an intelligent boy. Rahul क्या है? एक बॉय है। बॉय मीन्स क्या? नाउन। बॉय क्या है? नाउन है, लड़का है। तो कैसा लड़का है राहुल, है ना। What kind of a person, किस प्रकार का बच्चा है राहुल जो है वह किस प्रकार का बच्चा है, उसके नेचर के बारे में पूछा जा रहा है। तो इंटेलिजेंट है राहुल, क्या है? इंटेलिजेंट है। तो यह इंटेलिजेंट इस बॉय के बारे में बताया जा रहा है, बॉय का नेचर बता रहा है कि बॉय कैसा है राहुल, तो इंटेलिजेंट है। तो इंटेलिजेंट हमारा क्या हो गया? एडजेक्टिव। क्लियर है? एडजेक्टिव का स्पेलिंग सभी को मालूम है ना, A D J E C T I V E, adjective. S लगा दिए तो हो गया एडजेक्टिव्स, ठीक है, और एस हटा दिए तो हो गया एडजेक्टिव। फोर्थ सेंटेंस देखिए, Aryan is a healthy man. तो मैन के पहले यहां लगा हुआ है हेल्दी। कैसा मैन है? तो हेल्दी मैन है। हाउ इज आयन, आयन है तो अपीयरेंस आयन के बारे में बताया जा रहा है कि आयन क्या है? हेल्दी है। तो यहां आप इस सेंटेंस में देख रहे हैं, इन चारों सेंटेंस में देख रहे हैं कि नाउन की प्रॉपर्टी को बताया जा रहा है, है ना। क्या क्या चीज? Quality, amount, nature, appearance, anything, कुछ भी हम लोग नाउन के बारे में जो बताते हैं तो वो क्या होता है? हमारा एडजेक्टिव होता है। वह वर्ड क्या होता है? एडजेक्टिव, जिसके द्वारा ही हम लोग नाउन की प्रॉपर्टी को या नाउन या प्रोनाउन के बारे में बता सकते हैं। तो वह वर्ड हमारा क्या होता है? Adjective. An adjective may comes either before और आफ्टर ए नाउन। एक एडजेक्टिव जो है वह या तो नाउन के पहले आ सकता है या नाउन के बाद भी। कोई जरूरी नहीं है कि एडजेक्टिव हमेशा नाउन के पहले ही हो, नाउन के बाद भी हो सकता है। जैसे हम लोग देख सकते हैं, Reema is a good girl, यहाँ गुड देखिए एडजेक्टिव है। A little baby is a smiling, यहाँ लिटिल देखिए एडजेक्टिव है। तो आप इस सेंटेंस में देखिए गर्ल जो है एडजेक्टिव के बाद है, क्लियर। और यहाँ इस सेंटेंस में देखिए बेबी जो है यहाँ भी क्या है, लिटिल के बाद है। तो ये दोनों सेंटेंस में जो आप देख रहे हैं लिटिल और गुड, ये दोनों क्या है, एडजेक्टिव हैं। An elephant is a strong animal, एक एलिफेंट क्या है, स्ट्रॉन्ग एनिमल है। The old man is religious, और यह देखिए रिलीजियस आपका क्या है, एडजेक्टिव है। तो यहां देख रहे हैं ओल्ड मैन, मैन जो नाउन है वह पहले है, और नाउन के बारे में बताया गया क्या कि वह ओल्ड मैन जो है वह रिलीजियस है, धार्मिक प्रवृत्ति का है। दिस रिलीजियस इज एडजेक्टिव. तो ये देख रहे हैं, पहले तो आप देखें कि एडजेक्टिव पहले है और ये देखिए एडजेक्टिव बाद में है। तो नाउन के पहले भी रह सकता है और नाउन के बाद में भी एडजेक्टिव रह सकता है। But an adjective always comes after a pronoun, लेकिन प्रोनाउन के हमेशा बाद ही आता है, प्रोनाउन के पहले एडजेक्टिव कभी नहीं रहता है। आप देख रहे हैं नाउन के पहले तो एडजेक्टिव है, है ना, नाउन के पहले एडजेक्टिव होता है, लेकिन प्रोनाउन के पहले एडजेक्टिव कभी नहीं रहेगा। ये नोट डाउन कर लीजिए, ये एकदम याद कर लीजिए कि जब भी एडजेक्टिव आप किसी भी सेंटेंस में देखेंगे तो वह हमेशा प्रोनाउन के बाद ही रहेगा। जैसे सी इज लवली, वह क्या है, लवली है, प्यारा है, है ना। तो सी क्या है, प्रोनाउन है। सी हमारे को क्या है, प्रोनाउन है, लेकिन लवली क्या है, एडजेक्टिव हो गया, क्योंकि यह आपको सी के बारे में डिस्क्राइब कर रहा है, है ना। The tree is big and green, tree क्या है, बिग है एंड ग्रीन है। तो यहाँ पर बिग और ग्रीन ट्री के बारे में बताया जा रहा है, तो ये दोनों क्या है, एडजेक्टिव हैं, ये दोनों एडजेक्टिव है। बिग भी आपका एडजेक्टिव और ग्रीन भी यहाँ पर इस सेंटेंस में एडजेक्टिव है। He is young and handsome, he देखिए आपका प्रोनाउन है और यंग एंड हैंडसम बता रहा है कि वह लड़का यंग भी है और हैंडसम भी है, तो ये यंग और हैंडसम क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। तो हमें लगता है कि अब आप लोग सेंटेंस में आसानी से पकड़ लेंगे कि एडजेक्टिव क्या होता है। एडजेक्टिव वह है जो नाउन या प्रोनाउन के बारे में बताता है। एडजेक्टिव वह है जो नाउन के पहले भी रहता है और नाउन के बाद भी रह सकता है। प्रोनाउन के पहले एडजेक्टिव कभी नहीं रहता है। एडजेक्टिव हमेशा प्रोनाउन के बाद ही रहता है। आई एम इंटेलिजेंट, आई क्या है, प्रोनाउन है, और इंटेलिजेंट क्या है, एडजेक्टिव है। तो देख रहे हैं ना, पहले प्रोनाउन उसके बाद एडजेक्टिव, है ना, पहले प्रोनाउन उसके बाद एडजेक्टिव। क्लियर, कोई कंफ्यूजन नहीं है। ओके, नेक्स्ट देखिए एक्सक्यूट नाउ, कुछ क्वेश्चंस हैं और उन्हें हमें हल करने हैं। चलिए, तो हम लोग तो सीख लिए एडजेक्टिव, अब एडजेक्टिव का उपयोग करना देखते हैं, है ना। यहाँ पर एक सीनरी दिखाया गया है और write proper describing words For the following nouns, और ये नाउन्स हैं। आप देखिए trees, sun, flower, scene, river, waterfall, ये सभी नाउन्स हैं और हमें इस नाउन्स के पहले कुछ प्रॉपर वर्ड्स ऐड करने हैं ताकि उसे नाउन्स को प्रॉपरली डिस्क्राइब किया जा सके, जो आपको यहाँ सीनरी में दिखा रहा है। तो सीनरी में आपको ट्रीज दिखाई दे रहे हैं ना, है ना। तो ट्रीज के बारे में हमें लिखना है कि ट्रीज कैसा है, तो आप लिख सकते हैं बिग ट्रीज, बिग भी आपका एडजेक्टिव है ना। हम लिख सकते हैं ग्रीन ट्रीज, तो G R double E N green, तो दिस ग्रीन इज एडजेक्टिव, या ग्रीन क्या हो गया हमारा, एडजेक्टिव हो गया। सन, सूर्य, red sun, okay very good, yes. Hot sun, very good, hot sun, hot हमारा क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया, बहुत अच्छा। फ्लावर्स, कैसा फ्लावर्स है, beautiful flowers, very good, beautiful flowers, तो ब्यूटीफुल हमारे को क्या हो जाएंगे, एडजेक्टिव, ब्यूटीफुल फ्लावर्स, क्लियर है। और सीन, कैसा सीन है, वंडरफुल सीन है ना, बहुत अच्छा सीन है, वंडरफुल, वंडरफुल, वंडरफुल हमारे को क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया, W O N D E R F U L, clear है। और नेक्स्ट है रिवर, तो कैसा रिवर है, लार्ज रिवर, बड़ा रिवर है, है ना। बच्चा कह रहा है लार्ज रिवर, तो लिख देते हैं भाई लार्ज, तो लार्ज भी आपका क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया, है ना। नेक्स्ट है वाटरफॉल, ये जो वाटरफॉल हो रहा है तो कैसा वाटरफॉल है, हाई वाटरफॉल, बहुत ऊंचाई पर से गिर रहा है, तो लिखते हैं हम लोग हाई वाटरफॉल, तो हाई हमारा क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया, क्लियर है। ये नाउन है trees, sun, flower, scene, river, waterfall, और इस नाउन के बारे में ये सब वर्ड्स बता रहे हैं, तो ये सारे वर्ड्स क्या हो गए, एडजेक्टिव्स हो गए। तो एग्जाम में आएगा तो आसानी से आप लोग भर लेंगे, है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, pick out adjectives from the following sentences. अब यहाँ सेंटेंस लिखा हुआ है, इसमें से हमें एडजेक्टिव निकाल निकाल करके इस साइड में लिखना है। सो सिंपल, इधर से लिखना है, इधर देखकर देखिए मैंगोज आर फ्रेश, तो मैंगोज क्या है, आंख से दिखाई देता है, तो मैंगोज आम हो गया, यहाँ सब्जेक्ट है। मैंगोज आर फ्रेश कैसा है, तो ताजा है, है ना, तो फ्रेश हमारा क्या हो गया, adjective. So simple. Ram is an honest man, Ram क्या है, ऑनेस्ट मैन है। ये मैन क्या है आपका, नाउन है, और नाउन के पहले लगा हुआ है ऑनेस्ट, ऑनेस्ट मीन्स ईमानदार, तो ऑनेस्ट क्या हो गया, adjective, H O N E S T, honest, honest is what, adjective. Aryan is a strong boy, Aryan is a strong boy, boy क्या है, नाउन, और बॉय के पहले है स्ट्रांग, और यह स्ट्रांग बॉय के बारे में बताया जा रहा है, तो स्ट्रांग हो गया एडजेक्टिव, अब तो आप लोग आसानी से एडजेक्टिव लिख सकते हैं। She is intelligent, she is intelligent. तो ये देखिए सी प्रोनाउन है और प्रोनाउन के बाद इंटेलिजेंट आया है और बता रहा है कि वह इंटेलिजेंट है, है ना। तो इंटेलिजेंट क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया। So simple. Next, this big house belongs to Sanjay. This big house, ठीक है ना, ये हाउस क्या हो गया? घर, है ना, घर हमारा हाउस नाउन हो गया। तो कैसा घर है? तो बिग हाउस है। तो बिग हमारे को क्या हो गया? एडजेक्टिव। क्लियर है? किन्हीं को कोई प्रॉब्लम नहीं ना? किसी को नहीं प्रॉब्लम है? चलिए okay. The thin boy is jumping high, the thin boy is jumping high. तो देखिए द थिन बॉय, तो बॉय क्या हो गया? नाउन हो गया, और नाउन के पहले क्या है? थिन। तो थिन क्या हो गया? पतला, है ना। तो थिन यहां पर क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया। तो इस प्रकार से हम लोग एडजेक्टिव को सेंटेंस में आसानी से पकड़ सकते हैं। किन्हीं को कोई प्रॉब्लम नहीं ना? ओके। ये सिक्स्थ सेंटेंस को देखिए, इस सिक्स्थ सेंटेंस के बारे में दो चीज कहा जा रहा है। The thin boy is jumping high. Thin boy, एक थिन यहां पर एडजेक्टिव है, और कैसा उछलता है तो आपका हाई जंप करता है, है ना, हाई जंप। तो हाई भी एडजेक्टिव हो जाएगा, हो सकता है ना। हाई जो है वो जंपिंग के बारे में बता रहा है। क्लियर है? चलिए एडजेक्टिव यहां पर हम ले लेते हैं थिन। अभी इसी क्लास के अनुसार T H I N thin हमारा एडजेक्टिव है। ओके, क्योंकि बॉय नाउन के पहले है। नेक्स्ट, यहां पर कहा जा रहा है क्या, many adjectives are formed by adding ful to a noun. बहुत सारा एडजेक्टिव जो है वो नाउन में एफ यू एल फुल जोड़ करके हम लोग बना लेते हैं, है ना। सिर्फ एफ यू एल फुल जोड़ेंगे तो बहुत सारा नाउन है जो एडजेक्टिव में कन्वर्ट हो जाता है। तो हम लोग देखेंगे, ठीक है ना, थोड़े ही देर में। यहां पर इस क्वेश्चन में सी में कह रहा है मेक सेंटेंसेज, वाक्य बनाओ with the adjectives given below. यहां नीचे पांच एडजेक्टिव्स दिए गए हैं, स्लो, हेट, हेवी, फैट और जूसी। इनसे हमें क्या बनाना है? एडजेक्टिव बनाना है, सॉरी सेंटेंस बनाना है। एडजेक्टिव दिया हुआ है और सेंटेंस बनाने हैं। तो फर्स्ट हमारे को क्या है? स्लो।
तो बताइए, स्लो से आपको सेंटेंस बनाना है, बनाइए क्या? द टॉर्टोइज मूव्स स्लोली। अच्छा, द टॉर्टोइज मूव्स स्लोली, बहुत अच्छा। द टॉर्टोइज मूव्स स्लोली। अच्छा, एक स्टूडेंट कह रहा है ही राइट्स स्लोली, ओके। अच्छा, हेट, नेक्स्ट है हमारे को हेट, तो इससे बनाइए वी शुडंट हेट पीपल, हमें पीपल से घृणा नहीं करना चाहिए। We shouldn't, S H O U L D shouldn't, hate H A T E hate, people P E O P L E people. अच्छा, कहता है वी शुडंट हेट बेगर, भिखारी से हमें घृणा नहीं करना चाहिए। वेरी गुड। नेक्स्ट है हमारे को हेवी, तो क्या लिख सकते हैं? The trunk is very heavy, trunk बहुत भारी है, पेटी है ना। द ट्रंक इज, मम्मी का पेटी बहुत भारी है। T R U N K trunk is very, V E R Y very heavy, H E A V Y heavy. Next है फैट, चलिए बताइए। अच्छा, he is a fat boy, she is a fat girl, very good, she is a fat girl, बहुत अच्छा। नेक्स्ट है जूसी, बोलिए mango is a juicy fruit, very good, mango is a juicy, J U I C Y juicy fruit. अब कोई भी वर्ड एडजेक्टिव है कि नहीं उसे पहचानने का सिंपल तरीका क्या है, उससे एडजेक्टिव वर्ड को हम लोग नाउन के पहले रख कर देख लेते हैं, यदि सार्थक अर्थ निकल जाए तो वह वर्ड हमारा क्या है, एडजेक्टिव है। जैसे जूसी फ्रूट है ना, फैट बॉय, हेवी लोड है ना, heavy, heavy trunk, hate person, slow, slow car, अगर सार्थक अर्थ निकलता है, स्लोली कार सार्थक अर्थ निकल गया तो स्लोली हमारा क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। तो इस प्रकार से आप लोग एडजेक्टिव से सेंटेंस आसानी से बना सकते हैं, एग्जाम में आएंगे बना डालेंगे। Okay, next question, add ful, F U L ful add करके टू द गिवन नाउन्स, ये सब नाउन हैं दिए हुआ, टू मेक एडजेक्टिव्स, एडजेक्टिव्स बनाना है। F A I A T H, J O Y, fruit, truth, harm and play, these are nouns. Okay, ये सब क्या है, नाउन्स है। अब इसमें हमें जोड़ना क्या है, सिर्फ एफ यू एल ऐड कर देना है, तो वो हमारे को बन जाएगा क्या, एडजेक्टिव। जैसे जॉय है तो जॉय में जोड़ दीजिए फुल, लिखते हैं J O Y F U L, joyful. Joyful हमारा क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। Fruit, fruitful, F R U I T F U L, fruitful हमारे को क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया। Truthful, T R U T H F U L, truthful, है ना। कुछ नाउन्स ऐसे हैं जिसमें सिर्फ एफ यू एल फुल जोड़ करके हम उसे एडजेक्टिव बना सकते हैं। Harm, harmful, H A R M F U L, harmful. Play, playful, P L A Y F U L, playful. Note down everyone, सभी लोग नोट डाउन कीजिए। नेक्स्ट चलिए देखते हैं। Colours are also describing words. Colours भी होते हैं वो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स होते हैं, और जब डिस्क्राइबिंग वर्ड्स होते हैं तो वो क्या होते हैं? एडजेक्टिव्स होते हैं। Colours are also describing words and describing words are adjectives. इसलिए यहाँ पर देखिए ब्लैक स्पाइडर्स, तो ब्लैक क्या हो गया? एडजेक्टिव्स, ठीक है। ब्राउन चॉकलेट्स, तो ब्राउन क्या हो गया? एडजेक्टिव्स। जो भी नाउन्स को डिस्क्राइब करेगा, नाउन्स के बारे में बताएगा, वो क्या हो जाएगा? एडजेक्टिव हो जाएगा। ओके, यहां देखिए question E, write proper colour names to describing adjectives. Adjectives को हमें डिस्क्राइब करना है प्रॉपर कलर से देकर, क्या फिल करके? Colour, and colour are also adjectives, ठीक है ना। सेंटेंसेज में स्पाइडर्स आर, स्पाइडर्स क्या होते हैं? ब्लैक, तो यहां लिख दीजिए spiders are black and in this sentence black is adjective. Sky is क्या होगा? स्काई इज ब्लू, है ना। स्काई क्या होता है? ब्लू होता है, तो ब्लू एडजेक्टिव हो गया। मैंगोज आर येलो, तो येलो क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया, है ना। कि मैंगोज आर क्या लिखेंगे? रेड, या ऑरेंजेज आर रेड, लाल ऑरेंज आ लाया गया तो ऑरेंजेज आर रेड, तो रेड क्या हो गया आपका? एडजेक्टिव हो गया। रोजेज आर, रोजेज आर क्या होते हैं? रेड, रेड ऑरेंज, ठीक है। लीव्स आर ग्रीन, ग्रीन क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया, है ना। ग्रीन लीव्स बोल सकते हैं, red oranges, yellow mangoes, red roses, blue sky, black spiders, ये सब बोल सकते हैं। इसलिए ये एडजेक्टिव्स है। एडजेक्टिव्स को पहचानने का तरीका हम लोग जानते हैं। किसी भी वर्ड्स को नाउन्स के पहले रख करके देख लीजिए, यदि उसका अर्थ सार्थक निकलता है तो that word is adjective. Okay, ये एक सिंपल तरीका है।
नेक्स्ट देखिए, count the number of things, use the colour from the list. हमें count the number of things, number of things को क्या करना है, काउंट करना है, है ना। और use the colours from the list, colour from the list से। सी हैज एप्पल्स, कितने एप्पल्स है, one two three, one two three apples. तो यहां लिख दीजिए three, T H R double E. अब यह थ्री जो है एप्पल्स के पहले है और एप्पल्स क्या है, नाउन है, इसलिए यह थ्री भी हमारे को क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव्स। ये भी एडजेक्टिव हो गया, यानी counting words are also adjectives, है ना। थ्री एप्पल्स, एप्पल्स के बारे में बताया, सार्थक अर्थ निकल गया, तो थ्री हमारे को एडजेक्टिव्स है, यानी थ्री को हम लोग यूज कर सकते हैं एडजेक्टिव की तरह। देयर आर ब्रिंजल्स, कितने ब्रिंजल्स हैं, वन टू थ्री फोर, एक हिडन है, four brinjals, F O U R, four brinjals, तो four is adjectives. Silu has, Sinu has chocolates, how many, one and two, two chocolates, है ना, तो लिख देते हैं two chocolates, two is adjectives. हम एडजेक्टिव फिल कर रहे हैं। गोपी प्लग्ड सनफ्लावर, कितना sunflower, one sunflower, and lilies how much, how many, two, two lilies, T W O, how many, है ना। Gopi plucked one sunflower and two lilies. The aquarium has how many fishes, count one two three four five, and these smalls are also fishes, no, okay ठीक है, one two three four and five, five fish, five fish की फिशेज, फिश ना, फिश का प्लूरल फिशेज नहीं ना होता है, यस एवरीवन नो कि फिश का प्लूरल फिशेज नहीं होता है। बहुत अच्छा, तो सभी लोग देख लिए, आगे बढ़े, ओके। अब देखिए एडजेक्टिव में opposite, opposites in adjectives. A fat boy, thin girl, fat का अपोजिट हो गया थिन, फैट का अपोजिट है आपका थिन, और फैट भी एडजेक्टिव और थिन भी एडजेक्टिव, है ना। हॉट टी और कोल्ड टी, हॉट का अपोजिट हो गया कोल्ड, हॉट मीन्स गर्म और कोल्ड मीन्स ठंडा, है ना। तो देख रहे हैं एडजेक्टिव्स का opposite, the highlighted words are opposites, they describe the objects given in the pictures, they are adjectives, okay. तो ये सब एडजेक्टिव्स हैं, हम लोग देख लिए। तो हम तो जानते ही हैं कि नाउन के पहले जो रहता है या जो नाउन के बारे में बता रहा है या प्रोनाउन के बारे में बता रहा है वो क्या होता है, एडजेक्टिव्स होता है। तो हम लोग देख लिए कि एडजेक्टिव्स का अपोजिट भी होता है।
ओके, तो the opposites of the following words are given in the help box, write them in the blanks. यहाँ इतने वर्ड्स हैं 1 2 8, इनके अपोजिट हमें लिखने हैं। ओके, तो सभी का अपोजिट आपको क्या करना है, राइट डाउन करना है। तो बिग का अपोजिट क्या होगा बताइए। बिग का अपोजिट इसमें से देखिए कौन सा होगा, स्मॉल, तो यहाँ लिख डालिए स्मॉल। क्लियर। अब सेकंड वाला है टॉल, देखकर बताइए टॉल का अपोजिट क्या होगा सभी लोग। यस, वेरी गुड, कौन सा, शॉर्ट। टॉल का opposite short, S H O R T, short. Next देखिए sharp, S H A R P, sharp. Sharp मतलब क्या होता है, तेज, शार्प नाइफ, है ना। तो शार्प का क्या हो जाएगा, ब्लंट, है ना, भोथर उसको हिंदी में कहते हैं, B L U N T, blunt, है ना। शार्प मतलब तेज और ब्लंट मीन्स भोथर, माने जिससे जल्दी नहीं कटाए, है ना, ब्लंट नाइफ। फोर्थ है रिच। रिच का अपोजिट बताइए। Yes, very good, poor. Rich का अपोजिट हो गया पुअर। These are adjectives, हम लोग देख रहे हैं एडजेक्टिव्स का अपोजिट, एडजेक्टिव का अपोजिट होता है। ओके, डीप, डीप का अपोजिट बताइए। डीप मतलब क्या हो गया, गहरा, तो डीप का अपोजिट क्या होगा, सैलो, है ना, S H A double L O W, shallow. Deep का अपोजिट क्या हो गया, shallow, S H A double L O W. Next है इजी। इजी का अपोजिट बताइए, जल्दी से बताइए। वेरी गुड, डिफिकल्ट। इजी का opposite difficult, D I double F I C U L T, difficult. Next देखिए फास्ट। फास्ट का अपोजिट देखिए और बताइए मेरे को। यस, वेरी गुड, स्लो, बहुत अच्छा। फास्ट का opposite slow, S L O W, slow. अब मेरे को फुल का अपोजिट बताइए, तो एक ही बचा हुआ है, तो वहां से भी आप देखकर बोल दिए फुल का opposite empty, E M P T Y, empty. तो आप देख लिए ना अपोजिट्स ऑफ एडजेक्टिव्स, एडजेक्टिव्स के अपोजिट्स होते हैं और इस तरह से एग्जाम में आएंगे, आपको लिखने होंगे। ओके, सभी लोग बना लेंगे। रीड द सेंटेंसेज, सेंटेंसेज को पढ़ो, फिल द कॉलम्स करेक्टिवली, और कॉलम्स को भरना, एक तरफ एडजेक्टिव भरना है, दूसरी तरफ नॉन भरना है। तो सिंपल हम लोग फिल कर देंगे। देखिए द गर्ल इज ब्यूटीफुल, तो इसमें गर्ल तो आंख से दिखाई दे रही है, तो गर्ल क्या हो गया, नाउन। और गर्ल के बारे में बताया गया कैसा गर्ल है, तो ब्यूटीफुल, तो ब्यूटीफुल हो गया एडजेक्टिव। तो इस साइड लिख देते हैं ब्यूटीफुल।
Clear? Next, I have a pretty doll. अब इसमें बताइए, डॉल आपके हाथ में है, दिखाई देता है, तो डॉल क्या हो गया? नाउन। कैसा डॉल है? तो प्रिटी डॉल है ना, प्यारा सा, pretty, P R E double T Y, P R E double T Y, प्यारी सी गुड़िया। She has a long pencil, तो यहां बोलिए यस, पेंसिल क्या हो गया? हाथों में रहता है, तो पेंसिल हमारा नाउन, जो आंख से दिखाई दे दिया वो नाउन हो गया। और पेंसिल के बारे में बताया गया कैसा पेंसिल है, तो लॉन्ग, तो लॉन्ग क्या हो गया? Adjective. The tree is very tall, the tree is very tall, तो ट्री क्या हो गया? एडजेक्ट नाउन, क्योंकि दिखाई देता है आंख से। और टॉल कैसा? तो लंबा, तो टॉल क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया। The water of the lake is cold, the water of the lake, lake means क्या हो गया? झील, और झील तो आंख से दिखाई देगा ही, वाटर भी दिखाई देगा, तो वाटर और लेक दोनों हमारा नाउन है, है ना, तो वाटर भी नाउन है। कहा जा रहा है इसका किसके बारे में? वाटर के बारे में कहा जा रहा है, झील की पानी ठंडी है, तो पानी हम लिख दिए वाटर, और कोल्ड, कोल्ड हमारा एडजेक्टिव हो गया। सो सिंपल। तो इस प्रकार से आप लोग देखें कि हम लोग कितनी आसानी से सेंटेंस में एडजेक्टिव को फाइंड आउट कर लेते हैं, और आपको एडजेक्टिव समझ में आ गया। ओके, तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। Thank you, good bye.